ये टॉफ़ी मार्केट में पचास पैसे की एक मिलती है तो मैंने यहाँ पर दस रुपए की बीस टॉफ़ी ली है। एक लीटर दूध को मैंने उबलने के लिए रख दिया है। आप अगर कम कुल्फ़ी बनाना चाहते हैं तो आधा लीटर दूध और पाँच रुपए की टॉफ़ी के साथ भी ये कुल्फ़ी बना सकते हैं। दूध को चलाते रहेंगे। इन्हें डालेंगे एक कटोरी में। कुछ देर के बाद ही दूध में उबाल आ चुकी है। थोड़ा सा गर्म दूध लेंगे और इसे टॉफ़ी के ऊपर डाल देंगे। थोड़ा और डाल रही हूँ ताकि ये अच्छे से डूब जाए। अभी मैं इसे ढककर साइड पर रख देती हूँ। दूध को हम मीडियम फ्लेम पर जब तक ये आधा रह जाएगा तब तक गाढ़ा होने देंगे। आप देख सकते हैं ये किनारों से जो मलाई लगी है, हम इसे भी इस तरह से निकाल कर दूध में मिला लेंगे। इस समय दूध अच्छे से गाढ़ा हो गया है तो मैं डाल रही हूँ तीन चम्मच शक्कर। टॉफ़ी भी मीठी है तो शक्कर थोड़ी कम डालेंगे। आप देख सकते हैं दूध में काफ़ी सारी मलाई बन गई है और ये अच्छे से गाढ़ा हो गया है। शक्कर इस समय घुल चुकी है। यहाँ पर टॉफ़ी को हमने ढक कर रखा था दूध में डुबोकर। इसे कढ़ाई में डाल लेते हैं। टॉफ़ी को हम पूरा घुलने तक दूध को लो फ्लेम पर ही उबालेंगे। इस समय हमें दूध को और ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, सिर्फ हमें टॉफ़ी घुल जाए तब तक ही दूध को उबालना है। टॉफ़ी को मैंने गर्म दूध में इसलिए डुबो कर रखा था ताकि ये नरम हो जाए और दूध के अंदर जल्दी से घुल जाए। टॉफ़ी जैसे जैसे दूध के अंदर घुलेगी इसका कलर चेंज हो जाएगा। लगभग पाँच मिनट के बाद दूध का कलर हल्का सा ब्राउन हो गया है और ये थोड़ा गाढ़ा भी हो गया है। टॉफ़ी बिल्कुल पिघल चुकी है तो अब मैं फ्लेम को ऑफ़ कर देती हूँ। मेरे पास कुल्फ़ी बनाने के लिए इस तरह के साँचा है। अगर आपके पास नहीं है तो आप डिस्पोजेबल ग्लास के अंदर भी कुल्फ़ी को सेट कर सकते हैं। दूध ठंडा हो चुका है तो मैं भी डाल रही हूँ कटे हुए काजू और बादाम। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप ना डालें। टॉफ़ी के अंदर इलायची डली हुई है, इसीलिए मैंने इसके अंदर इलायची नहीं डाली है। तो यहाँ पर मैंने मोल्ड के अंदर सारा दूध डाल लिया है और थोड़ा सा बच गया था तो मैंने कप में डाल दिया है। इसके ऊपर से एल्यूमिनियम फॉइल लगाएंगे। एल्यूमिनियम फॉइल सिर्फ इसलिए लगाई है ताकि ये जो आइसक्रीम स्टिक है ये बीचों बीच टिकी रहे। अगर आपके पास एल्यूमिनियम फॉइल नहीं है तो आप आइसक्रीम स्टिक को दो घंटे बाद लगा सकते हैं।
अभी मैं इसे रात भर के लिए फ्रीजर में रख देती हूँ। अगले दिन कुल्फ़ी हमारी अच्छे से सेट हो गई है तो मैं इसे निकाल लेती हूँ। आप देख सकते हैं कुल्फ़ी बहुत ही अच्छी बनी है। इसके ऊपर से कुछ ड्राई फ्रूट डाल देती हूँ। ये कप वाली कुल्फ़ी को भी डीमोल्ड कर लेते हैं। तो आपने देखा यहाँ पर टॉफ़ी से कितनी अच्छी कुल्फ़ी बनकर तैयार हुई है। इसे कट करेंगे। मार्केट से भी अच्छी कुल्फ़ी घर पर बनकर तैयार हुई है और वो भी बहुत कम सामान में, कम समय में। आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और भी इस तरह की रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।